क्या है यह प्रोग्लम अभी हमारा पार्ट टू है यह हमारी इस वीडियो का चाप्टर नॉम्बर शिक्टीन प्रेंग विद नॉम्बर राइट तो तरह देखिए हमारे इस पार्ट में आप यह सीखेंगे कि कैसे आप इन विसिंग डिजिट्स की वैजों निकालेगे आपके पास questions है अभी तो आपके पास मैंने addition में question लिए है आपको इन दोनों का sum करना है sum find out करना है और उसी के recording आपको missing digits की वैजों निकालनी है तेकि जो आपके पास missing A, B लिखा हुआ है यह एक single digit है आपके पास 0 to 9 mean A और B दोनों की value जो है आपकी 0 to 9 के range में रहें यह 0 to 9 तक हो सकती है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ओके यहां पे है कुछ addition के question इसके बाद हम लेंगे multiplication के question और कैसे आप इन questions को trial and error method से solve करते है और कैसे आप इसमें एक concept भी use करेंगे equation भी बनाएंगे तो जरा देखे बने रहें मेरे साथ हम दोनों ही method आपको discuss करेंगे देखिए आपके question number 1 बहुत easy question लिया है मैंने कहले क्योंकि हमारी गुरुजी कहते है कि पहले easy से probability तरफ बढ़िये तो बच्चे का interest बना रहता है तो देखिए सबसे पहले मैं सोचता हूँ कि मुझे b कितरा put करना चाहिए so that b plus 1 देखिए आपके पास क्या है b plus 1 is equal to आपको 8 मिलना चाहिए तो बच्चों obviously आपको पता लग रहा है कि b की value आपका 7 होना चाहिए मैं answer part यहां लिखता हूँ यहां हम यहां लिख लेते हैं answer part तो आपने suppose किया 2a and 7 तो 7 plus 1 किया जब बच्चों मैंने तो मेरे पास value आगया 8 यहां तक value ठीक है कोई दिकत नहीं 7 इसको a b को हमने 7 तंसीटर किया अब देखिए अब b कहां कहा है b आपका यहां भी है और b आपका यहां भी 7 आ जाएगा और आपका यह digit पी 7 आ जाएगा और यहां quality बन आपको given है यह आपको इतनी problem solve हो गही तो यहां से देखिए आपको b का value मिल गया है b is equal to 8 minus 1 that is b is equal to 7 आपको इस condition से b की value हाइड हो गही और b का value हमने यहां पे fill कर दिया है यहां fill किया है और d का यहां भी fill किया और यहां भी fill हो गया है अब देखिए हम क्या करें आपके पास बच्चो एक number आ रहा है आपके पास 7 plus a plus 7 is equal to आपको तो यहां आप क्या देख रहे हैं आपको 7 plus a जो है वो 1 कैसे मिल सकता है not possible because only 7 is there तो obviously यहां आपको एक two digit number मिल रहा होगा mean two digit number कैसे मिल रहा हो इन दोनों का जो sum है वो आपके पास 11 आ सकता है 7 that is a is equal to आपको 4 मिल रहा है देखिए बच्चो हमने 11 ही क्यों consider किया because two digit number की बात करें अगर देखिए हमें a की value क्या put करने है a का value आपको 0 to 9 put करना है 0 to 9 तो 0 to 9 मैं गर मैं 9 भी यहां plus करता हूं तो 9 plus 7 16 बनता है तो कि मेरे पास यह जो range maximum है इसका maximum 7 to 16 ही जा सकता है जब मैं a को 0 put करना तो मेरे पास आएगा 0 plus 7 7 और जब मैं 9 put करना तो 9 plus 7 16 यानिकि इसका a का range हो गया total expression का range हो गया इसका 0 to 7 to 16 हो गया तो आपको इतना को ज़रूरत नहीं है यह देखिए जरा आप कैसे आपने इसको 11 बना दिया क्योंकि आपको 1 place 1 चलिए था तो आपने equal to 11 लिया और यहां से आपको a की value मिल दी तो अब आप a की a को replace कर देंगे यहां से आपके पास 4 बच्छो 7 plus 4 आपके पास कितना हुआ आपने यहां 7 put किया है तो यहां भी a है 4 put किया है तो यहां भी आप 4 put कर दीजिए अब देखिए 4 plus 2 आपका यहां से carry आगे चला गया यहां carry आ रहा है 4 plus 2 plus 1 7 यहां की condition satisfy हो रही है क्योंकि आपने b की value already set कर दी तो यहां मेरा true हो गया तो मेरा यह answer है इस question का mean a is equal to 7 और b is equal to 4 देखिए थोड़ा सा एक और interesting question हम आपके बढ़ते हैं तो 7 plus b अगर मैं करता हूं तो मेरे पास सामने a आता है यानि कि 7 plus मैंने b किया तो मुझे a मिलता है अब मेरे पास इस situation में दो digit missing हो गए तो यहां पे आप कैसे इन digits का पता लगा सकते हैं कि अगर मैं b is equal to यह करूं b is equal to a minus 7 हो जाएगा मेरा तो अब b की वेल्यू कितना हो यानि आप a की वेल्यू क्या पूट करें कि b की वेल्यू एक गोल नमबर आए और a की वेल्यू क्या पूट करें कि आपके पास b की वेल्यू एक गोल नमबर आए तो थोड़ा सामने आप confused हो रहे हैं पता नहीं कर पारें इसको राइट तो त सकता है correct ना हो ऐसी condition में लेकिन आप try कर सकते हैं इसको कि हो सकता है यहां से carry आके भी यह 9 बन रहा हो तो यह हमारे side में doubt रहेगा है कि हम ऐसा कर सकते हैं लेकिन 7 plus a plus 7 a plus 7 is equal to 9 आगे मेरे पास तो यहां से आपके पास a का value बचो 9 minus 7 that is a is equal to आपको 2 मिल रहा है आपका a का value 2 आ गया चलिए a का value 2 put कर देते हैं 2 b 7 7 और a का value मैंने 2 put किया है यहां भी 2 put कर देंगे तो b और बच्चो यह आपका बन जाएगा 9 8 और 2 a का value मैंने 3 जगे पे put कर दिया यह मेरा खतम है राइट एक value हमारा यह हमने फाइनल नहीं किया है आंसर नहीं है लेकिन होल्ड कर देंगे इसको अभी देखते हैं इसके पोड़िंगे b का value क्या suit करता है हमारा तो चलिए रिखाते हैं अब यहां से आपके पास इज is equal to 2 तो b is equal to बच्चो क्या आ गया 2 minus 7 यानि b is equal to आपके पास हो गया minus 5 अब minus 5 तो बच्चो आपके पास कैसे हो सकता है टाइट और नोट यानि कि 7 plus b is equal to 2 only कैसे होगा minus 5 तो होगा नहीं यानि कि हमारा क्या है कि यह एक 2 डिजिट नमर होगा मिन ओर only 2 this is 12 यह आपका 12 होग then only this is possible because digit का value जो है वो 0 to 9 होगा negative नहीं हो सकता है तो यहां से हम समझ गये कि यह only 2 नहीं है यह आपका 12 है जैसे हमने यहां पर यह mistake किया था कि हम यहां पर यह सोच रहे थे कि 7 plus b is equal to a है तो b is equal to a minus 7 यानि a का value है वो आपका यहां से हमें confirm नहीं हो पाला था because negative आना था तो इसको इसमें confused नहीं होना है आपको तो देखिए 7 plus b is equal to 12, b is equal to 12 minus 7 that is b is equal to बच्चो आपके पास आदेगा 5 तो आपका b का value 5 आ गया अब देखिए b को मैं 5 से replace कर देता हूँ जहां भी b है उससे 5 से replace कर देजिए और अब चेक करिएगा अपना answer क्या आपका answer exactly match हो रहा है अगर हो रहा है तो हमारी values ठीक है हमारा यह consideration ठीक था 7 plus 5 12 12 का 2 carry 1 5 plus 2 7 or 1 8 then 7 plus 2 9 it is exact so this is the right answer this is also this is the value of a and this is the value of d next question number 3 बच्चों आपके पास है now you have to multiply these two numbers एक two digit number है आपके पास और एक one digit number है तोनों का multiply करना है और आपके पास answer आ रहा है 9 into a answer में भी एक a है मतलब यह जो तिनों digit है वो same होंगे right वो एक ऐसा digit put करना है कि इन दोनों का multiply करूँ तो मेरे पास वही digit यहां पर आए और उसके coding हमारा यह answer है तो देखिए इसमें मैं आपको दो में जोना हो एक आपका trial and error method जो कि आप use कर सकते हैं दूजर आपको एक equation form करनी होगी उसके coding भी आप इसका answer find out कर सकते हैं देखिए तरह कैसे करते हैं आप थिंग कर रहे हैं कि let a is equal to 1 बच्छो अगर आपने a is equal to 1 consider किया तो देखिए आपका क्या होगा वन इंटु वन इंटु वन इंटु वन डिवाइद पाए वन इंटु वन और वन इंटु वन हो जाएगा mean आपका यह a is not equal to 1 है mean आपका यह 9 नहीं आया है आप एक equation आपकी satisfy नहीं हो रही है तो इसी प्रीके से आप क्या करेंगे आप आगे बढ़ते जाएंगे आप सुचेंगे a is equal to 2 होगा 2 into 2 4 no that is wrong 2 to 4 नहीं हो सकता because आपने इसको 2 put किया है कि यहां भी आपका 4 आ रहा है 3 into 3 9 आ लिए not possible 4 into 4 4 into 4 16 होता है not possible 5 into 5 25 हाँ a equal to 5 आपके पास एक condition दिलती है आपके पास a is equal to 5 नहीं answer आपके बढ़ते हैं क्या मेरा a is equal to 6 हो सकता है 6 into 6 36 हा 1 digit 6 आ रहा है once place 6 into 6 into 6 बच्चो 36 36 और कहीं आपके पास 3 6 बंजा 6 और 3 9 यह आपका answer मैंच हुआ यहनि आपकी बच्चो एक ही जो value है वो आ रहे है आपकी 6 चलिए आपकी equation form कैसे करते है इसका equation की help से कैसे सोच करते हैं बच्चो यह देखे जड़ा कि अगर मैं इन दोनों numbers को एक form में लिखता हूं 1 into a is equal to थोड़ा सा मुझे left में करना है मेरी equation form होगी तो थोड़ा lengthy हो जाएगी 1 into a into a is equal to 9 into a आपके पास यह आपकी condition है कि 1 into a एक number है इसको ऐसे लिख सकते हैं और उसको a से multiply करना है तो आपके पास 9a आएगा तो देखिए 1 क्या है वन यहापके बच्चो आपका 10th place digit है जड़ा समझने की कोशिस के लिए concept को क्योंकि कई बार ऐसा होगा कि आपका trial and error method आपका बहुत जड़ा time खराब कर देगा तो आपका यह method अभी हम जैसे question number 4 or 5 में आगे बढ़ेंगे तो वहां से आपको पता लगेगा कि आपका यह method कितना आपके लिए truthful रहेगा तो यह once 10th place digit कितना है इसका 1 तो 10 into 1 प्लस आप करेंगे a और उसको multiply किया गया है बच्चो a से a is only a single digit number तो इसको कुछ भी expand करने की जुरूब नहीं है यहाँ पर 9 आपका है 10th place digit और a आपका है once place digit तो a into 1 लिखना है simple यह रिखेंगे यह बन जाएगा बच्चो आपका 10 यह हमारे equation को होगी आप यहाँ पर multiply भी लगा सकते हैं कोई कर देंगे तो देखिए अब a को अंदर multiply करेंगे a को 10 से multiply किया बच्चो मैंने 10 a plus a को a से किया बच्चो बनेना a square is equal to 90 plus a okay अब आप देखिए क्या condition बन रही है अब a को इदर left में आई इन दोनों को उठाके left में रखेंगे a square सबसे पहले लिखिए a square जब आप a को यहाँ left में लेके आएगे तो a minus हो जाएगा 10 a minus a आपके पास बचेगा plus 9 a और minus आपके पास है 90 is equal to 0 बच्चो यहाँ पर आपके पास एक quadratic equation set हो गई है आपको इस quadratic equation को solve करना है by using the factor method okay आपको इसके factors बनाना है by using separating middle term method जो कि आपको इस class 8 में सीखना भी है method और आप यहीं से सीखना शुरू कर देजिए आपके पास quadratic equation जो है किसी भी फिल्ड में हीट हो सकती है मैं I mean किसी भी chapter में आ सकती है तो इसको आप पहले आप प्रोसेस जो इसका है वो सीख दीजिए देखिए आपको 9 a को split करना है आपको multiply कितना चाहिए बचो आपको multiply जो चाहिए आपको मैं यहां लिखेता हूँ multiply आपको आपको 9 a को split करना है multiply आपको चाहिए इन दोनों ही नमदर के equal यानिके minus का 90 a square यानिके मैं 9 a को कैसे split करो two parts में कि मेरे पास multiply minus 90 a square आज़े और सम बच्चो मुझे क्या चाहिए यह सम हुझे चाहिए बच्चो 9 a सम आना चाहिए 9 a तो आप कैसे split करेंगे देखिए a square पहले मैं equation यहां copy कर लेता हूँ 9 a minus 9 बच्चो इसका splitting middle term जब हम करेंगे तो देखिए कैसे करेंगे हमारा 15 a minus 6 a minus 90 is equal to 0 बच्चो यह मैंने इसको split कर दिया है देखो बच्चो अगर मैं आपको कूछता हूँ कि आप 9 लिखें तो आपने यह लिख दिया 15 minus 6 is equal to 90 तो होता है कोई दिकत नहीं है आइच आपने लिख दिया 10 minus 1 9 तो होता है लेकिन आपका इस तरह के pairs में लिखन आपका दोनों condition match कहां हो रही है देखिए प्लस 15 एक मैं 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 मैंटिप्लाइ करूँगा तो 15 6 जा 90 मिरता है मुझे 90 क्या चाहिए थी इन दोनों टम्स को मुल्टिप्लाइ कर ने का तो यह मेरा 15 है और यह मैंने 6 a चाहीए थी 15-6, 9A बचेगा आपके पास, ओके तो यह आपका होगया Speeding Middle Time, आप देखिए इन दोनों पेर्स में, जो common क्या दिका लेगे, यहाँ A common आ रहा आपका दोनों में से, यहाँ बचेगा विरे पास A आपके पास अंदर क्या रह जाएगा बच्चों, यहाँ A और यहाँ A-6, इस इकोल टुजिए अब देखिए गजरा, आपके पास दोनों पेर्स में से, इस पेर्स में से, आपने A प्लस 15 प्लस निका लिया, यहाँ क्या बचेगा A और माइनस 6 आपके पास, आपके पास दो ब्रैकेट है, दो फेक्टर है, उन दोनों का प्रोडेक्ट आपके पास जीरो आ रहा है, तो आप क्या करेंगे, आपको नहीं पता कौन जीरो है, तो आप दोनों को ही अलग अलग जीरो के एक्वल पूट करतेंगे, तो यहाँ से आपके पास A का वैल्डियो आएगा, बच इक सिंगल डिजीट है, नेगिटिव नहीं हो सकता, दूसरी पात एक टू डिजीट का नमबर नहीं हो सकता, विकोज ऐसे कोशन में आपके पास जो वैल्लियो आएगा वैल्येबल मिसिंग का, जो अलफा रभीकट का वैल्लियो आएगा आपका वैल्येबल का, वो 0-9 एक स से भी आंसर आजाएगा यहां पर आप क्या कर रहे हैं कि 1 है 2 है 3 है 4 है तो यह था बच्छो हमारा question number 3 चलिए एक और question लेते हैं ऐसे ही multiplication में आप कैसे equation बनाएंगे और कैसे आपका question number 4 question number 4 A B एक number है उसको आपने multiply करना है 3 से और आपके पास बच्छो आंसर आना चाहिए CAB इस पौन में आना चाहिए CAB बहुत ही important question है जरा देखी कैसे आप इस question को solve करेंगे बच्छो यहां पर हमारे पास possibilities ज्यादा बढ़ जाती है क्यों देखी जरा एक ही step में आप समझ जाएंगे कैसे possibilities की बात कर बाग में देखिए आप क्या करना चाह रहे है आपका condition है कि B को आप किसी number से multiply करें तो देखिए if B is equal to 0 तो 3 into 0 possible है यानके B का एक 0 possible है तुमारे पास यानि B की एक value 0 हो सकती है बच्छो इसलिए हमने देखिए B equal to 0 और दूसरा देखिए 3 into 1 अगर मैं B की जिए 1 put करता हूं तो 3 into 1 3 आ जाए गया that is not possible कि यहां पर 1 put किया B को यहां B 3 आ गया that is wrong तो 2 put करें 3 to 6 not possible 3 to 3 not possible 3 4 to 12 not possible 3 5 to 15 yes P is equal to आपके पास दूसरे कर नीचे न आ गई है 5 B के आपके पास दो option है बच्छो इसकोशन ने की B की value आपकी दो हो सकती है लेकिन comparatively आपकी B की value के साथ कौन सी value इन में से A और C की match खाती है वही हमारा final answer होगा चलिए आगे बढ़ते हैं अब देखिए की case 1 solve करते हैं करते हैं करते हैं case 1 case 1 का मतलब यह है मेरा कि मैं पहले B की value 0 के उपर condition solve करता हूँ B is equal to my area 0 और यही हमारा answer लिख देगे तो चलिए बढ़े रहिए keep watching till end you will understand it better a value put कर दीजिए पहले आपके पास condition बन जाएगी बच्छो तो a 0 3 into c a or 0 ओके यह मेरे पास condition बन जाएगी after putting the value of b at the both the places यहां सी यह condition बन गे अब इसको आप equation में लिखते हैं अब यह बंस प्लेस है यह 10th place है तो यह बच्छो क्या बनेगा 10 a plus 0 into 3 इसको ब्रेकर में लिखाए विकोज यह जो 3 है वो पूरे के साथ मुर्टिक्लाइब रहे इस इकोल टू यह है बच्छो 100 a 100 c sorry a नहीं 100 c जसा कि मैंने आपको पहले बताया था chapter introduction में कि आपको ऐसे करना है यह फिर डिजित नंबर होगा कि यह आपका 100th place होगा 100 c plus 10 a plus 0 अब दोनों इसे 0 को भूल जाए और 10 को अंदर कर दीजिए यह बन जाएगा बच्छो आपका 30 a is equal to 100 c और प्लस 10 a अब 10 a को आप लेफ्ट में खिये माइनस कर दीजिए यह बन जाएगा बच्छो आपके पास 20 a is equal to 100 c अब आप 20 आपके पास आपके पास आपके पास आपके पास एक वैल्लीव आदी है अब यहां पर आपकी जनरल थोड़ा थिंकिंग भी काम करेगी कैसे कि आप आपको पता है ए और सी क्या हो सकती है 0 to 9 एक single digit होगा तो आप a की कौन सी वैल्यू यहां पूट करें so that c की वैल्यू जो है वो एक खुल नमपर आए 0 to 9 आए राइट देखिए अगर आप a1 सोसते हैं तो 1 by 5 decimal आ गया, 2 by 5 decimal आ गया, 3 by 5 fraction आ गया, decimal आ गया, 4 by 5 तो आप पूट करेंगे बच्चो यहां पर 5 a equal to 5, okay so a is equal to 5 होगा आपका और जब a equal to 5 होगा तो c is equal to बच्चो 5 by 5 that is 1 आ जाए रहे c is equal to आपका 1 होगा यह होगे आपके final answer then यहां answer लिखूँ कि b is equal to 0 है यह मैंने case all किया था b equal to 0 तो बच्चो आपका एक answer क्या हो गया आप यहां मैं answer लिख देता हूँ आपका final b a is equal to आपके पास है 5 और b is equal to आपके पास है 0 और c is equal to आपके पास बन रहा है 1, okay क्या होगा आप समझगे ऐसे ही दूसरी condition में expression solve करेंगे equation बाते हुए हम solve करते हैं बच्चो case 2, case 2 में आप क्या कर रहे हैं b का value 5 लेते हैं चलिए b का value 5 लेते हैं तो हमारा expression क्या बन जाएगा बच्चो a 5 3 cross c a और 5 यह बन गया मेरा expression चलिए अब आपके बढ़ते हैं equation क्या बनेगी a 5 into 3 is equal to c a 5, okay this multiply by this is equal to this अब आप इसको x पेड़े और चलिए इस 4 में लिखिएगा a is equal to यह क्या है 10th place a plus 5 into 3 is equal to 100c plus 10a plus 5, right इस पर आपके पास 0 नहीं है यह आपके 5, okay तो आप देखिए इसको अंदर multiply के लिए थरिक हो, यह बन जाएगा बच्चो आपका 30a plus 5 3 जा 15 is equal to 100c आपको वैसे ही एक equation set कर देनी है a और b में, a और c में, okay b की वज़ी तो आपके पास already है, तो a और c में एक equation आएगी हमें उस situation तक पहुंचना है पहले, जब आप a को left में लेंगे तो 20a बनेगा, right और जो आप 5 को left में लेंगे तो आपके पास only 10 बचेगा, 15 minus 5 हो जाएगा, is equal to आपके पास आएगा उच्चो 100c only, okay यह दोरो टम आपने left में लेंगे, आपने minus कर दिएगे, अब देखिए आगे क्या होगा, चलिए आपके question क्या में लेंगे आपको, इसमें से common कुछ आ रहा है, yes common आ रहा है, 0 समें common आ दीजिए, pencil कर दीजिए, आपने 0 pencil कर दिया है, 2a plus 1 is equal to 10c, यह भिज़ा है आपको, द right में लेके क्या हो, minus हुआ, फिर यह two multiply में था, denominator में चला गया, तो मेरे पास यह expression बन गया, a is equal to this, अब यहां पर बच्चों आपके general thinking आपको help करेगी, कि क्या ऐसा possible है, for any whole value of a and c, देखिए equation तो possible है, decimal value के लिए तो possible होगे, no problem, but हम यहां बात कर रहे हैं, हमारे digits की, कि हमा आपको यह देखना है, कि क्या a और c, कोई भी whole number अगर हम यहां put करें, तो क्या यह possible होगा, चली-चली देखते हैं, जब आप c is equal to 1 put करते हैं, तो 10 into 1, 10 minus 1, 9, 9 by 2, 9 by 2, decimal number आजाएगा, जब 2 put कर, 10 into 2, जब आप 2 put करेंगे, देखिए, put कर लेके हैं, let's c is equal to 1, तो a is equal to, बच्चो क्या रहेगा, 10 into 1, 10 into 1 minus 1, divide by 2, यानिके 10 minus 1 हो जाएगा, बच्चो 9 by 2, not possible, right, चली, c is equal to, 2 पे check करते हैं, 10 into 2, क्या होगा आपका, 20 minus 1 divided by 2, that is 19 by 2, not possible, पिर से fraction में आ गया, अब बच्चो आप 3 put करते हैं, तो क्या होगा, 10 into 3, 30 minus 1, 29 by 2, बच्चो आपके पास आप क्या देख रहे हैं, कि आपको ऐसी कोई condition मिलेगी नहीं, जहाँ दोनों की whole numbers value आजाए मेरे पास, क्यों नहीं मिल रहा है, आप इस चीज़ को भी देखिएगा, बच्चो एक बार ध multiply किया, और उसमें 1 plus कर दिया, तो यह number मेरा क्या बन गया, यह number हमेशा odd होगा, for any value of, any whole value of x, x की value आप कुछ भी पूट करें, क्योंकि 2 into x आपको even बना रहा है, तो 1 उसमें add होके आपको फिर से odd बना रहा है, तो बच्चो यहाँ पर यही condition आ रही है, कि आप 10 से जब किसी number को multiply कर रहे है, जैसे हम 2 से multiply करते है, number even बन जाता है, वैसे ही 10 से multiply करने से भी number even बन जाएगा, लेकिन उसमें से 1 minus हो रहा है, तो ultimately उपर मेरा जो number बन रहा है, वो odd बनेगा, odd number divided by 2 करेंगे, तो कभी भी आपके पास exact division नहीं होगा, तो आपको divisibility rule भी आपको बता रहा है, इसी लिए हमने आपको divisibility rule सिखाए थे, तो यहां आपके general thinking जो है, इस expression को देखते ही पता लग जानी चाहिए, कि यह condition possible नहीं है, for any whole value of A and C, possible नहीं है, any whole value of A and C, okay, तो आपने check भी कर लिया, put करके, वैसे put करने की जुरूत नहीं है, आप direct लिखेंगे, this situation is not possible for any whole value of A and C, okay, तो यहां पर आप क्या लिखेंगे, mean B is equal to 5 is not a solution of this, B is equal to 5 is के उपर solution नहीं होगा, तो बचो आपका only answer यह की possible होगा, okay, तो इस तरीके से आप nicely अपने answer को explain करेंगे, if the question is in 4 marks और 3 marks, okay, चलिए बढ़ते हैं, आगे हमारे next topic के लिए, और कुछ आप question exercise के solve करेंगे, तो आपक तो पी कुछ word problems में आपके साथ आ रहूं है, बने रहें यूट्यूब पे next video के लिए,